मेरे बच्चों, अधिकांश दुनिया एक मानसिक अस्पताल की तरह है। अधिकतर लोग बीमार हैं, ईर्ष्या से, क्रोध से, घृणा से, लालच से। हर चीज़ इंसान के लिए समस्या है। अगर वो गरीब है तो अपनी गरीबी से दुखी, अमीर है तो अमीरी से दुखी, अनपढ़ है तब दुखी, पढ़ लिख गया तब दुखी, शादी नहीं हुई तब दुखी, शादी हो गई तब दुखी, बच्चे नहीं हैं तब दुखी, बच्चे हो गए तो बच्चों से दुखी। आप जीवन के हर पहलू से दुखी हैं। मुझे एक चीज़ बताइए जिससे आप लोग दुखी ना हों। आपने जीवन को दुख मान लिया है। जीवन ना तो दुख है ना आनंद है, ये तो बस मौजूद है, मगर ये शानदार प्रक्रिया है। अगर आप इसकी सवारी करते हैं तो ये शानदार है, आप कुचले जाते हैं तो ये भयंकर है। जीवन में कितने दुख लोगों को बाहर से आ रहे हैं। मेरे ख्याल में बाहर से तो लोगों को दुख जरा से आ रहे हैं। सारे दुख आपके अंदर हैं। आपके विचार और भावनाएं, आपके सोचने और महसूस करने का तरीका आपके दुख का कारण बन गया है। आप कैसे सोचते हैं, कैसा महसूस करते हैं, क्या ये आपको तय नहीं करना चाहिए? ये तो आपके भीतर की भावनाएं हैं। ये भावनाएं तो आपकी मर्जी के अनुसार होनी चाहिए ना। हर चीज़, जो भी पीड़ा, सुख, खुशी, दुख, सब आपके भीतर है। अगर दुनिया में जो होता है, चाहे वो आपकी मर्जी से ना हो, पर आपके जो भीतर होता है वो तो आपकी मर्जी से होना चाहिए। क्या वो आपकी मर्जी से हो रहा है? नहीं, आपके भीतर कुछ भी आपकी मर्जी से नहीं हो रहा। आप नियंत्रण करना भूल गए हैं। आपकी जो बुद्धि है वो आपके विपरीत हो गई है, वो आपका कहना नहीं मानती, वो आपके दुख का कारण है। आपकी खुशहाली बाहर से नहीं आएगी। आप बाहर से सुविधाएं जुटा सकते हैं, आराम जुटा सकते हैं, पर खुशहाली आपके भीतर से पैदा हो सकती है। अगर आपका खुद पर नियंत्रण है तो आप सुखी हैं। खुशी, हर इंसान को खुशी चाहिए, ये हंड्रेड परसेंट साफ है। इतनी साधारण चीज़ आपसे क्यों नहीं हो रही? इसका कारण ये है कि जो आपकी बुद्धि है उसके पास कोई सीधा आधार नहीं है और आप अपने आप को यातना देने के लिए खुद ही काफ़ी हैं, किसी दूसरे की ज़रूरत नहीं। आप अकेले में खुद को यातना देते रहते हैं।
अगर मेरे बच्चे आप मन से खुश नहीं हैं तो दुनिया की कोई ताकत आपको खुश नहीं कर सकती। चाहे आपको स्वर्ग में भी ले जाया जाए, तब भी आप वहाँ खुश नहीं होंगे। खुश तभी हो सकते हैं जब आपका खुद पर नियंत्रण होगा। आपके अंदर अनेक शत्रु हैं, जब तक आप इन पर नियंत्रण नहीं पा लेते तो आप खुश नहीं रह सकते। अगर आपका इन पर नियंत्रण है तो बाहर का कोई भी शत्रु आपको कोई भी हानि नहीं पहुंचा सकता। तो मेरे बच्चे, जो आपके शत्रु, क्रोध, अहंकार, आत्मविश्वास की कमी, अशांत मन, इनसे बचो, इनको काबू में करो मेरे बच्चे, तभी तुम अपनी ज़िंदगी में खुश हो पाओगे। मेरी बात को ध्यान से सुनना और इस पर अमल करना, तुम्हारी ज़िंदगी में खुशियाँ आ जाएंगी। खुश रहो मेरे बच्चों।